नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट असामलेकुम नई सुभा इंडिपेंडेंट लिविंग प्रोग्राम की ब्यूटी टिप्स के साथ मैं हूँ नादिया स्किन केर में क्लेंजिंग, टोनिंग, मॉस्चराइजिंग जितना इंपॉर्टन रोल प्ले करते हैं इतना ही आइसिंग भी प्ले करता है यानि अगर आप अपनी स्किन के रोटीन में आइसिंग को भी इंक्लूट कर लें तो आप बेस्ट आफ यूर्स किन अचीव कर सकते हैं लेकिन सिंपल आइसिंग करने के साथ अगर आप कुछ नैश्रल इंग्रीडियंट्स भी आइस क्यूब्स की सूरत में स्किन पर अप्लाए करें तो आप इसके डबल रिजल्स रचीव कर सकते हैं इसके लिए सिंपली वन कप रौ मिल्क लें और इसमें टू डेबल स्पून कॉफी पाउडर शामिल करके अच्छी तरह से मिक्स कर लें और फिर इसे आइस क्यूब्स ट्रे में डाल कर फ्रीज कर लें और फिर अपनी मौनिंग और नाइट स्किन के रूटीन में फेस वाश करने के बाद एक क्यूब लें और हलके हाथों के साथ फेस और नेक पर मसाज करें और फिर फेस को पानी से वाश कर लें इस तरह के से आइसे करने से ना सिर्फ ओपन पोर्स श्रिंक होंगे बलके इसके साथ साथ ब्लड सर्कुलेशन भी इंप्रूव होगा और मिल्क और कॉफी की नूट्रिशन स्किन को डीपली प्रोवाइड होगी स्टार्ट में आप आइसिंग, मौनिंग और नाइट स्किन के रूटीन में शामिल रख सकते हैं आफ्टर वन और टू वीक्स जब आपको इसके रिजल्स नसर आना स्टार्ट हो जाएं तो आप इसे वन सर डे भी कर सकते हैं तो यूज आइसिंग फोर यूर स्किन केर विद इन नूट्रिशन ऑफ नाइट्रल इंग्रीडियंट्स और खुबसूरत ग्लोइंग और रेडियंट स्किन को इन जॉई करें ये तो थी आज की रेमिडी तिल नेक्स नाइम अलाहने के बाहन ये मालमाते मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए ये डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाज कीजिए